हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Defence Tutor के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन navy एमआर के रिगार्डिंग प्रैक्टिस सेट नंबर एट को। यह प्रैक्टिस सेट्स आपका मैथ्स स्पेशल होगा, यानी इस प्रैक्टिस सेट्स में आपके मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चंस को करवाए जाएंगे। इससे पहले हमने सेवन और भी प्रैक्टिस सेट्स को आपके लिए दिया है, तो जिन्होंने उन प्रैक्टिस सेट्स को नहीं देखा है तो playlist से जाकर आप सभी प्रैक्टिस सेट्स को देख सकते हैं। इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए जाएंगे, लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप सिंपली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दिए गए हैं। टेलीग्राम चैनल पर आपको डायरेक्टली सभी पीडीएफ्स के लिंक और सभी आपके एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग लेटेस्ट नोटिफिकेशन और आपके वीडियोस के नोटिफिकेशन सभी को वहाँ पे आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो लेक्चर्स की ओर। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप सपोर्ट करें ताकि आपके लिए इसी तरह रेगुलर और बेहतर कंटेंट हम ला सकें। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि if A cube plus B cube is equal to zero, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो देखिए A cube plus B cube is equal to zero दिया जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले तोड़ेंगे, ठीक है। यानी हमारा जो फॉर्मूला होता है उसको इस पर लगाएंगे। तो A cube plus B cube का फॉर्मूला होता है ए प्लस बी में इंटू में A square plus B square minus A B is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से एक तो हमारा हो गया A plus B is equal to zero, ठीक है। तो एक तो हमारा हो जाएगा A plus B is equal to zero और दूसरा हो जाएगा A square plus B square minus A B is equal to zero. देखिए ये दोनों टर्म तभी करेक्ट जीरो के बराबर हो पाएंगे, या तो ये टर्म जीरो हो जाए या तो ये टर्म जीरो हो जाए, ठीक है। दोनों में से कोई भी टर्म जीरो हो जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, कंप्लीटली जीरो के बराबर हो जाएगा। तो हम यहाँ पे दोनों टर्म को जीरो के बराबर लिख सकते हैं। देखिए भले यहाँ पे ए प्लस बी का वैल्यू कुछ दिया नहीं गया है, यदि यहाँ पे लिखा रहता है कि ए प्लस बी क्या होंगे या फिर लिखा रहता है कि ए एंड बी जो होंगे हमेशा क्या होंगे आपके पॉजिटिव होंगे, तब उस कंडीशन में ये हमारा कभी भी जीरो के बराबर नहीं होता। जब भी जीरो के बराबर होता तो ये आपका जीरो के बराबर हो सकता था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं दिया गया है। सो हम क्या कर सकते हैं, दोनों को हम जीरो के बराबर लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमें दो वैल्यू मिलेगा, एक A plus B is equal to zero और दूसरा मिलेगा A square plus B square minus A B is equal to zero, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हैं A square plus B square is equal to A B, ठीक है। इसका क्या लिख सकते हैं आप, A square plus B square is equal to A B लिख सकते हैं, ठीक है। अब चलिए, अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे लिख सकते हैं A square plus B square को ए प्लस बी के होल स्क्वायर के टर्म में। तो देखिए कैसे लिखेंगे हम, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है हमारा, यहाँ पे हमारा A square plus B square minus A B is equal to zero लिखा गया है ना, तो हम इसको लिखेंगे हम ए प्लस बी का whole square, A plus B का whole square minus two A B और पहले से माइनस ए बी है is equal to zero. देखिए ए प्लस बी के होल स्क्वायर को आप लिखिएगा A square plus B square plus two A B, ठीक है, और यहाँ पे माइनस टू ए बी है तो ये टू ए बी से टू ए बी कट जाएगा और ये आपका हो जाएगा A square plus B square minus A B, यानी जो पहले है उस तरीके से, ठीक है। तो आप इसको यानी ऐसा लिख सकते हैं, समझ रहे हैं। अब चलिए हम इसको क्या करेंगे, अब हमारा जो वैल्यू है उसको हम लिखेंगे, जैसे कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर है और यहाँ पे हमारा वैल्यू जो ये बच गया तो ये क्या हो जाएगा हमारा माइनस थ्री ए बी हो जाएगा, ठीक है, is equal to zero, minus three B is equal to zero हो जाएगा। तो ए प्लस बी का whole square is equal to three A B हो गया, तो A plus B is equal to क्या हो गया, root under three A B. तो ऐसा ऑप्शन देखेंगे कि A plus B is equal to root under three A B है, तो वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number D is the correct answer, ठीक है, समझ रहे हैं। ये सिंपल क्वेश्चन था, बस यहाँ पे दो आपके अर्थमेटिक के फॉर्मूले को लगाना था, समझ रहे हैं।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। नंबर सेकंड में क्या लिखा जा रहा है कि इफ रूट अंडर बत्तीस प्लस रूट अंडर अड़तालीस upon root under eight plus root under x is equal to two, तो आपको एक्स का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। तो रूट जो बत्तीस है तो रूट बत्तीस को हम क्या लिख सकते हैं, रूट बत्तीस को हम चार रूट दो लिखेंगे, ठीक है। प्लस में रूट अड़तालीस को हम क्या लिख सकते हैं, तो रूट अड़तालीस को हम चार रूट तीन लिखेंगे, ठीक है। रूट एट को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम टू रूट टू लिख सकते हैं, और ये आपका रूट एक्स है तो इसका रूट एक्स ही रहने देंगे। इज इक्वल टू क्या है, टू के बराबर है। यहाँ से हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका हो जाएगा four root two plus four root three is equal to two two जो four root two plus two root x, ठीक है। यहाँ से हम देखेंगे कि फोर रूट टू और यह क्या है, फोर रूट टू, तो ये फोर रूट टू से आपका फोर रूट टू कट जाएगा, तो four root three is equal to two root x हो जाएगा। तो रूट एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, four root three upon two, तो टू से टू कट जाएगा, तो रूट एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, टू रूट थ्री। तो यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों साइड स्क्वायरिंग कर देंगे, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर इंटू थ्री, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा, option number C is the correct answer. समझ रहे हैं, सिंपल सा क्वेश्चन था, बस इसको सॉल्व करना था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उससे पहले क्या करें, थोड़ा सा मार्कर चेंज कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहाँ पे क्या लिखा जा रहा है कि which of the following is same as fifty root sorry fifty divided twelve, ठीक है। पचास बटे बारह के बराबर इनमें से कौन सा ऑप्शन, तो पचास बटे बारह पहले होगा क्या, तो पचास बटे बारह को अगर काटेंगे हम टू से तो ये आपका पच्चीस हो जाएगा और नीचे क्या हो जाएगा आपका छः हो जाएगा। तो पचास बटे बारह को आप पच्चीस बटे छः भी लिख सकते हैं। बस इसी को आपको चेक करना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो पच्चीस बटे छः के बराबर है, वही हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो देखिए पचास बटे छः लिखा हुआ है, तो पचास बटे छः को आप काटिएगा तो ये आपका आ जाएगा पच्चीस बटे तीन और यहाँ पे हो जाएगा आपका ये भी प्लस में पच्चीस बटे तीन, तो ये क्या हो जाएगा पचास बटे तीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका इसके बराबर नहीं होगा, तो बी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। ऑप्शन ए को चेक करेंगे तो ऑप्शन ए हो जाएगा दस गुने पाँच बटे तीन, तो ये आपका हो गया पचास बटे तीन, यहाँ पे पच्चीस बटे छः है, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन हमारा नहीं होगा। और अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर सी के बारे में, तो ये आपका पचास बटे चार गुने तीन, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा पच्चीस और ये क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, तो पच्चीस दिया पचहत्तर बटे दो, ये भी हमारा आंसर नहीं है, ठीक है। तो बच गया कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सिर्फ डी बच गया, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब चेक कर लेते हैं कि ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट है या फिर नहीं है। तो पचास बटे चार, ठीक है, फिर उसको हम क्या करेंगे तीन से डिवाइड करेंगे, तो पहले पचास बटे चार निकालते हैं तो पच्चीस बटे तीन हो जाएगा, ठीक है। और इसका क्या है डिवाइडेड बाई तीन है, तो ये पच्चीस बटे तीन गुने नीचे तीन हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा पच्चीस बटे छः, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका पहले वाले है उससे मैच करेगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा पच्चीस बटे तीन, ऑप्शन नंबर कौन सा है, D is the correct answer, ठीक है। समझ रहे हैं, किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए शायद। तो इस तरीके से सिंपल आपको एक क्वेश्चन था, बस यहाँ पे आपको मैचिंग करना था। देखिए एमआर में क्वेश्चन बहुत ही आसान आते हैं, इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि टेंथ लेवल के क्वेश्चन होंगे तो आपको आसानी दिए जाएंगे, ठीक है। तो इसी प्रकार से क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा, थोड़ा सा कुछ, कुछ कुछ क्वेश्चंस में थोड़ा सा सोचने वाला होगा और आपको अच्छा खासा जब प्रैक्टिस रहेगा तो सारे क्वेश्चंस आप वहाँ पे अच्छे से बना पाइएगा। इस कारण से आपको यहाँ पे अच्छे खासे अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस करवा दे रहे हैं। सभी आपके वीडियोस में अलग अलग डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस भी आपको दिए जा रहे हैं और जो भी आपके पास बुक्स हैं उनको भी फॉलो करते रहिए ताकि नंबर ऑफ क्वेश्चन जो हो वो आपके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो पाए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर। नंबर फोर्थ में क्या लिखा जा रहा है कि forty six square minus forty four square is equal to forty five into P, then what is the value of P. P का वैल्यू क्या होगा? तो देखिए फोर्टी सिक्स का स्क्वायर है माइनस फोर्टी फोर का स्क्वायर है, ये किसके बराबर है आपके पैंतालीस इंटू पी के बराबर है। तो यहाँ से आपको पी का वैल्यू फाइंड करना है। तो ये क्या है A square minus B square, तो इसका वैल्यू क्या होगा A plus B into A minus B. तो एक तो हो जाएगा forty six plus forty four और दूसरा क्या हो जाएगा आपका forty six minus forty four is equal to पैंतालीस इंटू पी। ठीक है, यही हो जाएगा। तो यहाँ से हम सॉल्व करेंगे तो p का वैल्यू क्या निकलेगा, p का वैल्यू निकलेगा forty six plus forty four. तो forty six plus forty four किसके बराबर होता है, तो ये आपका होता है चार और चार आठ और छः चार दस, ये क्या होगा नाइन्टी, और ये आपका किसके बराबर होगा, ये आपका टू के बराबर होगा। तो नब्बे गुने दो बटे क्या हो जाएगा पैंतालीस हो जाएगा। तो पैंतालीस दूना नब्बे से कट जाता है, तो ये क्या हो जाएगा आपका टू टू जा फोर, तो पी का वैल्यू क्या हो गया आपका फोर के बराबर हो गया। तो आंसर मैच कीजिए, option number D is the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है। चलिए तो यहाँ पे क्या है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि zero point five three eight गुने zero point five three eight minus zero point four six two into zero point four six two upon one minus zero point nine two four. ठीक है, इसको सॉल्व करना है। तो ये सिंपल क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं कि ये और ये दोनों रिपीट हो रहे हैं, ये और ये दोनों रिपीट हो रहे हैं, तो आप इसको लिख सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव थ्री एट का स्क्वायर, ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव थ्री एट का होल स्क्वायर, ठीक है, minus zero point four six two का होल स्क्वायर अपॉन क्या लिख सकते हैं नीचे minus zero point nine two four. ये क्या है A square minus B square, तो A square minus B square का आप क्या लिखिएगा A plus B into A minus B. तो ए प्लस बी जब कीजिएगा तो ये आपका हो जाएगा zero point five three eight plus zero point four six two, ठीक है, और ये प्लस में हो गया और एक क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, तो zero point five three eight minus zero point four six two upon क्या हो जाएगा वन माइनस वन में से अगर जीरो पॉइंट नाइन टू फोर को घटाइएगा तो कितना आ जाएगा आपका, ये आपका आ जाएगा zero point seven six four, sorry zero point zero seven six, ठीक है, ये आपका आ जाएगा। नेक्स्ट पेज ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आंसर है ये। तो ऊपर हम क्या करेंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी करते हैं, ठीक है, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी करेंगे तो इसको अगर आप ऐड कीजिएगा तो कितना हो जाएगा आपका, ये आपको ऐड कीजिएगा तो वन के बराबर हो जाएगा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका वन इंटू में, और जब आप इसको सब्सट्रैक्ट कीजिएगा तो आपका आ जाएगा zero point zero seven six के बराबर, ठीक है, आप करके देखिएगा, हमने करके रखा है zero point zero seven six के बराबर हो जाएगा, नीचे क्या है zero point zero seven six के बराबर है, तो ये से ये कट जाएगा, वैल्यू क्या आ जाएगा वन के बराबर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा option number C is the correct answer. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। यहाँ पर लिखा जा रहा है कि if A is equal to B square plus root under nine upon C then C is equal to, तो सी किसके बराबर होगा, यदि ए जो है आपका B square plus root under nine upon C के बराबर है तो C is equal to C किसके बराबर होगा इनमें से ऑप्शन दिए हुए ऑप्शन में। सिंपल सा बात है, यहाँ पे सी जो है आपका ए और बी के टर्म में है, तो बस यहाँ से आपको सी को निकाल लीजिए, वही आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए सी को निकाल लेते हैं, तो ये आपका हो गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर equal to root under nine upon c, ठीक है। तो दोनों साइड स्क्वायरिंग कर देंगे तो ए माइनस बी स्क्वायर का whole square is equal to nine upon c हो जाएगा। तो सी का वैल्यू क्या हो जाएगा, nine upon a minus b का होल स्क्वायर और सॉरी ए माइनस बी का स्क्वायर उसका क्या है होल स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा सी के, यही क्या हो जाएगा सी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको ऑप्शन चेक करेंगे कौन सा है इसका आंसर, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी nine upon a minus b square का होल स्क्वायर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की ओर। सेवन्थ नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा जा रहा है, यहाँ पर लिखा जा रहा है कि square root of three hundred, एक second, three hundred into seven point five का स्क्वायर रूट आपको बताना है, यानी सिंपल सा बात है कि इसका आपको स्क्वायर रूट फाइंड करना है ऐसे करके, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे फाइंड करेंगे इसे हम स्क्वायर रूट। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम तीन सौ लिखेंगे और इसको सेवन पॉइंट को पचहत्तर बटे दस लिखेंगे, दस से दस कट जाएगा तो वैल्यू हो जाएगा यहाँ पे तीन गुने पचहत्तर गुने दस, ठीक है, ऐसा हो जाएगा। हम क्या कर सकते हैं, इसको और तोड़ के लिख सकते हैं, तीन गुने पचहत्तर को क्या लिख सकते हैं हम, तो पचहत्तर को लिख सकते हैं पच्चीस या पचहत्तर होता है ना, तो इसको लिख सकते हैं फाइव इंटू फाइव, या फिर लिख सकते हैं पच्चीस गुने तीन गुने दस, पच्चीस या पचहत्तर हो गया, ठीक है। चलिए यहाँ से रूट के अंदर से पच्चीस का स्क्वायर पाँच आ जाएगा और तीन दो बार है तो ये क्या हो जाएगा बाहर तीन आ जाएगा, और ये क्या हो जाएगा रूट अंडर दस के बराबर हो जाएगा, तो ये क्या होगा पाँच या पंद्रह रूट अंडर टेन, ठीक है, क्या हो जाएगा पंद्रह रूट अंडर टेन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। आंसर तो कोई ऑप्शन ऑप्शन में ऐसा नहीं दिया जा रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको इसको हम क्या करेंगे थोड़ा सा और अरेंज करेंगे, ठीक है। तो देखिए कैसे करते हैं, इसको हम क्या करेंगे कि पंद्रह जो है आपका ऊपर उसको पंद्रह रहने देंगे और रूट अंडर दस जो है ना हम क्या करेंगे दोनों साइड ऊपर नीचे फिर से रूट अंडर दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, ताकि क्या हो हमारा रूट ऊपर से हट जाए, क्योंकि देख सकते हैं कोई मल्टीप्लाई में रूट नहीं दिख रहा है, ठीक है, मल्टीप्लाई में हमारा कोई रूट नहीं दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे इसको ऐसा करेंगे तो ये आपका हो जाएगा एक सौ पचास, क्या हो जाएगा आपका एक सौ पचास बटे रूट अंडर दस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पेज ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का आंसर है, ये क्या हो जाएगा आपका root under, sorry root under है, ऊपर है एक सौ पचास, नीचे क्या है रूट अंडर टेन है, एक सौ पचास और नीचे क्या है रूट अंडर दस, ठीक है। तो एक सौ पचास जो है उसको आप कैसे लिख सकते हैं, तो इसको लिख सकते हैं आप तीस गुने अगर पाँच करते हैं तो क्या हो जाएगा एक सौ पचास हो जाएगा, पाँच या पंद्रह, ठीक है। तो तीस गुने पाँच करेंगे, ऐसा हम क्यों करें क्योंकि हमारा ऑप्शन ऐसा है, देखिए ऑप्शन तीस के मल्टीपल में आप देख सकते हैं सभी ऑप्शन में क्या है तीस के मल्टीपल में है, तो हम कोशिश कर रहे हैं इसको तीस के अंदर में तीस के मल्टीपल में लाने का। और नीचे क्या हो जाएगा आपका रूट अंडर टेन है, नीचे क्या है आपका रूट अंडर टेन है, ठीक है। तो थर्टी हो गया इंटू में इस फाइव को आप क्या लिख सकते हैं रूट अंडर ट्वेंटी फाइव आप लिख सकते हैं, क्योंकि रूट अंडर ट्वेंटी फाइव के अंदर आप जब लिखिएगा तो रूट अंडर ट्वेंटी फाइव का आंसर क्या आ जाएगा फाइव ही आ जाएगा ना, तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, ये क्या है रूट अंडर टेन के बराबर है, ये थर्टी हो गया और ये क्या हो गया रूट अंडर पच्चीस बटे दस हो गया, ठीक है। तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं, आप इसको लिख सकते हैं पच्चीस बटे दस को टू पॉइंट फाइव का रूट अंडर, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हैं thirty into two point five पे पावर वन बाई टू। तो देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, क्या हो जाएगा इसका answer thirty into root two point five पे power one by two, option number D is the correct answer. Question बहुत ही सिंपल है, लेकिन यहाँ पे जो काम था वो ऑप्शंस के अनुसार आपको इसके सॉल्यूशंस को लाना था, तो वही थोड़ा सा मुश्किल था, ठीक है। तो वो आप इसको आपको ऑप्शन को देखना पड़ेगा।
आपको ऑप्शन ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि ऑप्शन में कैसा दिया जा रहा है, उसी प्रकार से आपको आंसर को लाना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, ऑप्शन के अकॉर्डिंग अपने आंसर को लाने का प्रयास किया है, ठीक है। तो आपको इस प्रकार से डिवाइड रेशनलाइज आपको यहाँ पे करते रहना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपको समझ में आ पाएगा कि हाँ हमारा आंसर क्या है। सबसे पहले ऑप्शन को वॉच कीजिएगा। हमने देखा यहाँ पे कि सभी क्या है तीस तीस के मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन में, तो हम कोशिश की कि तीस के मल्टीप्लिकेशन में इसको लाने का। जब तीस के मल्टीप्लिकेशन में आ गया तो बचा हुआ ऑप्शन के जो अदर टर्म है, यानी यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव है, यहाँ पे क्या है zero point two sorry two point five का पावर वन बाई टू है, यहाँ पे क्या है जीरो पॉइंट टू फाइव है, तो बचे हुए ऑप्शन जो है उसके अकॉर्डिंग अब हम लाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट्थ की ओर। नंबर एट्थ पढ़िएगा क्या लिखा जा रहा है कि the LCM of two number is six thirty and their HCF is nine. LCM दो नंबर का छः सौ तीस है और एचसीएफ कितना है नौ है। If the sum of number is one fifty three then the ratio of two number, तो अगर सम ऑफ नंबर 153 है तो उन नंबर का रेशियो क्या होगा, ठीक है। यानी ए अपॉन बी मान लेते हैं, ए एक नंबर ए है और दूसरा नंबर बी है, उनका एलसीएम 630 है और एचसीएफ 9 है और उन नंबर का सम यानी A plus B equal to one fifty three है। तो आपको बताना है कि ए ए अपॉन बी क्या होगा, यानी उन नंबर का रेशियो क्या होगा। चलिए बनाते हैं इसे हम। चलिए तो कैसे बनाएंगे हम, अगर हमारा दो नंबर मानते हैं कि एक नंबर ए है, ठीक है, एक नंबर ए है दूसरा नंबर बी है, इन दोनों नंबर का एलसीएम कितना है सिक्स थर्टी है और इन दोनों नंबर का एचसीएफ है जो कि नाइन है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं कि आपने पढ़ा होगा कि एलसीएम इंटू एचसीएफ जो होता है, एलसीएम इंटू एचसीएफ जो होता है वो क्या होता है आपका प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर के बराबर होता है, यानी ए क्रॉस बी के बराबर होता है, ठीक है। तो एलसीएम हमारा छः सौ तीस है और एचसीएफ कितना है आपका नाइन है, जो कि किसके बराबर होगा, ए क्रॉस बी के बराबर होगा। एक तो हमारा इक्वेशन वन यह आ जाएगा, ठीक है। देन फिर नेक्स्ट में क्या आ जा रहा है कि if the sum of the number is one fifty three, यदि दो नंबर के सम जो है वो एक सौ तिरपन के बराबर है तो ए प्लस बी बराबर कितना है वन फिफ्टी थ्री है, ये इक्वेशन टू हो जाएगा, ठीक है। दो इक्वेशन हमें पता चल चुका है, हमें क्या निकालना है, इन दोनों नंबर के रेशियो यानी ए अपॉन बी का वैल्यू फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे, ए प्लस बी हमें मिल चुका है, अगर हम क्या करें ए माइनस बी निकाले और देन फिर ए प्लस बी और ए माइनस बी को कट कर देंगे तो वहाँ से हमें क्या हो जाएगा, ए का वैल्यू निकल जाएगा। जैसे ही ए का वैल्यू निकलेगा हम बी में इस किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर देंगे, इक्वेशन नंबर टू में या फिर इक्वेशन नंबर वन में किसी में भी पुट कर देंगे, हमारा बी का वैल्यू भी फाइंड हो जाएगा, ठीक है। तो हम चलिए इसी काम को करेंगे। तो सबसे पहले ए माइनस बी का निकालने के लिए हम क्या करेंगे, आपको पता होगा कि ए माइनस बी का स्क्वायर जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, A square plus B square minus two A B के बराबर हो जाएगा, ठीक है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस टू ए बी लिख देंगे और माइनस टू ए बी लिख देंगे, एक माइनस टू ए बी से एक प्लस टू ए बी कट जाएगा और वैल्यू क्या हो जाएगा हमारा पहले की तरह हो जाएगा, ठीक है। तो देख सकते हैं आप A square plus B square दो बार क्या है माइनस टू ए बी है, ठीक है। तो दो बार माइनस टू ए बी को रहने देते हैं और ये क्या हो जाएगा प्लस टू ए बी को हम क्या करते हैं इसके साथ लेते हैं, तो A square plus B square plus two A B जो है इसको आप लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ये minus two B minus two B क्या हो जाएगा four minus four A B हो जाएगा। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो होता है वो क्या होता है ए प्लस बी का whole square minus four A B. और इसको थोड़ा सा और अच्छे से अगर लिखें हम तो ये क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट्थ का आंसर, ये हो जाएगा आपका A minus B is equal to root under A plus B का whole square minus four A B. और ये जैसा कि आपको पता है ये क्या होता है, एक फार्मूला होता है अर्थमेटिक में आपको पढ़ना होता है, ठीक है, और ये आपका बहुत जगह यूज होता है। यहाँ पे हमने इस फार्मूले को प्रूफ करके दिखाया है, लेकिन आपको बता दें कि ये फार्मूला सिंपल सा फार्मूला है और ये सभी को याद रहता है, ये हमें भी याद है, आपको भी याद होना चाहिए, क्योंकि ये आपको फार्मूला जब आप बनाने लगिएगा तो इतना बड़ा हर जगह प्रूफ नहीं कीजिएगा ना आप, तो भले ही दो लाइन का ये प्रूफ है, बहुत ही सिंपल है, लेकिन आपको यह याद होना चाहिए, ठीक है। आप तो एक बार देख लिए ये कैसे हुआ तो आपको यह मेमोराइज हो गया होगा, ठीक है, ये आपको बहुत जगह यूज होता है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ए माइनस बी का वैल्यू फाइंड करेंगे। तो ए माइनस बी का वैल्यू क्या है, root under A plus B का whole square, A plus B क्या है हमारा वन फिफ्टी थ्री के बराबर है, तो वन फिफ्टी थ्री का square minus times of four A B, four A B यानी four into six thirty into nine, four into six thirty into nine, ठीक है, ये हमारा वैल्यू हो गया। तो इसको क्या करेंगे, अब हम सॉल्व करेंगे। तो one fifty three into one fifty three, तो one fifty three into one fifty three कितना आ जाएगा, तो ये आपका तेईस सौ तेईस हज़ार चार सौ नौ minus four into six thirty into nine जो होगा आपका आ जाएगा बाईस हज़ार छः सौ अस्सी के बराबर। इसे सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये आपका हो जाएगा सेवन ट्वेंटी नाइन और इसका जो रूट निकालेंगे वो क्या हो जाएगा तेरह हो जाएगा। तो ए माइनस बी का वैल्यू कितना हो गया, तेरह हो गया। ये हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, हमारा इक्वेशन हो जाएगा थर्ड, ठीक है। अब इक्वेशन सेकंड और इक्वेशन थर्ड से आप देखिएगा, इक्वेशन सेकंड में हमारा A plus B equal to one fifty three है और इक्वेशन थर्ड में A minus B equal to thirteen है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे। तो नेक्स्ट पेज ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है, एट्थ का आंसर है। देखिए ये इस जो हम तरीका बता रहे हैं इसमें आपको कैलकुलेशन थोड़ा सा लंबा मिल रहा होगा, तो ये तरीका तो सही है, लेकिन आपको बता दें कि एक और तरीका होता है, इसमें आप क्या कर सकते हैं कि जो आपका एच सी एफ होता है नाइन जो दिया गया है एच सी एफ, तो आप क्या कर सकते हैं एक नंबर को नाइन ए मानिएगा और दूसरे नंबर को नाइन बी मानिएगा, ठीक है, क्योंकि एच सी एफ जो होता है वो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, यानी कहने का मतलब है कि इस दोनों नंबर में नाइन एक ऐसा फैक्टर होगा जो दोनों में प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको नाइन ए और नाइन बी भी मान सकते हैं, उस तरीके से बनाइएगा तो आपको कैलकुलेशन थोड़ा सा शॉर्ट होगा। लेकिन ये जो तरीका हम बता रहे हैं ये तरीका जनरल मेथड होता है और इस मेथड से क्या होते हैं सभी बच्चों को अच्छे से समझ में आ पाता है, ठीक है। इस कारण से हम ये मेथड आपको बता रहे हैं। नहीं तो दूसरा में जो हमने बताया आपको कि आप क्या कीजिए, एक नंबर को नाइन ए मानिए और दूसरे नंबर को नाइन बी मानिए और सेम इसी मेथड को प्रोसीड कीजिएगा तो आपका कैलकुलेशन क्या होगा, थोड़ा सा कम करना पड़ेगा आपको, ठीक है, बस यही अंतर हो जाएगा, नहीं तो प्रोसेस सेम रहेगा। तो फिर क्या करेंगे हम यहाँ पे दोनों को ऐड करना है हमें, तो A plus B, A plus B is equal to कितना है बताइए, तो वन फिफ्टी थ्री है, वन फिफ्टी थ्री और ए माइनस बी कितना आपका तेरह है, ठीक है। तो ये कट जाएगा, two A is equal to कितना हो गया आपका तीन तीन छः और पाँच एक छः और ये क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, ये आपका तेरह नहीं होगा क्योंकि ये आपका क्या है सेवन ट्वेंटी नाइन है ना, सेवन ट्वेंटी नाइन तेरह नहीं होगा, सेवन ट्वेंटी नाइन कितना ट्वेंटी सेवन का होगा, क्या हुआ ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पे स्क्वायर रूट होता है, यहाँ पे क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। हम सोच रहे थे कुछ गलत हो रहा है क्या, तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, तो सात तीन दस पाँच छः सात एक आठ, ये क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी का बराबर हो जाएगा, तो ए इक्वल टू कितना हो जाएगा नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है। एक नंबर हमको मिल चुका है, जब एक नंबर हमें मिल चुका है तो इसमें हम पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा बी इक्वल टू हो जाएगा one fifty three minus ninety, जो कि किसके बराबर हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा सिक्सटी थ्री के बराबर, तो बी इक्वल टू कितना हो गया सिक्सटी थ्री हो गया, ठीक है। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है ए अपॉन बी का रेशियो, यानी नाइन्टी अपॉन सिक्सटी थ्री। तो नाइन्टी अपॉन सिक्सटी थ्री कितना कटेगा, ये नाइन से कटेगा टेन टाइम्स, ये कटेगा सेवन टाइम्स। तो ए अपॉन बी का वैल्यू कितना हो जाएगा दस बटे सात, यानी टेन इज टू सेवन। अब ऑप्शन मैच कीजिएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा है, option number A is the correct answer. ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर। ठीक है, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा जा रहा है कि sum of money, sum of money double itself in seven year, in how many years it becomes four times. ठीक है, एक मनी का सम जो है आपके वो सात साल में कितना आपका डबल हो जाता है। तो कहा जा रहा है कि in how many years it becomes four times, तो वो कितने समय के बाद वो कितना होगा, चार गुना हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो इस क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़िएगा। यहाँ पे लिखा जा रहा है कि ए, कोई धन साधारण ब्याज की दर से सात वर्षों में अपने आप का दुगुना हो जाता है, तो उसी दर से यानी सेम रेट से कितने वर्षों में अपने मूलधन का चार गुना हो जाएगा। ठीक है, यानी अपने मूलधन का यानी अपने प्रिंसिपल का चार गुना हो जाएगा। ठीक है, तो कितने टाइम लगेगा। तो साधारण ब्याज लिखा जा रहा है, तो आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा कि साधारण ब्याज में यानी सिंपल इंटरेस्ट में अमाउंट इज इक्वल टू क्या होता है, प्रिंसिपल गुने one plus rate into time होता है। ठीक है, तो यहाँ से आप क्या करें, यहाँ से जो आपका दिया गया यानी अमाउंट जो है वो कितना डबल हो जा रहा है, तो टू टाइम्स ऑफ प्रिंसिपल के बराबर हो जाएगा, और ये क्या आपके पी के सिंपल प्रिंसिपल को हम पी मानते हैं। ठीक है, तो अमाउंट जो हो जाएगा क्या हो जाएगा हमारे डबल हो जाते हैं, तो डबल हो जाएगा तो टू टाइम्स ऑफ पी हो गया इंटू वन प्लस रेट क्या है हमारा आर मान लेते हैं, और समय कितना है सात है। ठीक है, समय कितना है सात है, तो यहाँ प्रिंसिपल से प्रिंसिपल कट गया, तो सॉरी प्रिंसिपल से प्रिंसिपल कट गया, तो वैल्यू हो जाएगा two is equal to one plus one plus rate into time, two is equal to one plus rate into time हो जाएगा, और टाइम कितना है तो सात डाला हुआ है तो यहाँ पे सेवन डाल देंगे। ठीक है, तो यहाँ से आपका वन इक्वल टू क्या होगा रेट इंटू सेवन, तो आर का वैल्यू कितना होगा एक बटे सात। ठीक है, एक बटे सात क्या हो जाएगा आपका, इसका रेट निकल गया। बस हमें इसी रेट का यूज करना है। अब हम क्या करेंगे, कहा जा रहा है कि कितने वर्षों में उसका जो प्रिंसिपल होगा, अमाउंट जो होगा वो क्या हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा उसके प्रिंसिपल के। तो अब हमारा अमाउंट क्या है, अमाउंट है हमारा चार times of principal is equal to principal गुने one plus rate into time. ठीक है, तो हमें क्या निकालना है, समय निकालना है, तो प्रिंसिपल से प्रिंसिपल कट जाएगा। ठीक है, तो चार में से एक गया तो तीन हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा रेट इंटू टाइम, तो टाइम का वैल्यू कितना हो जाएगा, टाइम का वैल्यू हो जाएगा थ्री बटे तीन बटे सात, टाइम का वैल्यू हो जाएगा तीन बटे रेट, तीन बटे रेट हो जाएगा। ठीक है, तो रेट का वैल्यू कितना है एक बटे सात है, तो ये आपका सात ऊपर चला जाएगा तो थ्री इंटू सेवन हो जाएगा, तो सात थ्री का कितना इक्कीस हो जाएगा, तो टी का वैल्यू कितना हो गया इक्कीस ईयर, क्या हो जाएगा इक्कीस ईयर इसका आंसर हो जाएगा। अब ऑप्शन मैच कीजिएगा कौन सा आंसर है, option number D is the correct answer. Simple सा क्वेश्चन था, पहले वाले से आपको रेट निकालना था और उसी रेट का बाद वाले में उपयोग करना था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर क्या है टेंथ की ओर। नंबर टेंथ में पढ़िए क्या लिखा जा रहा है, two train of length 190 metre and 210 metre. ठीक है, दो ट्रेन है जिसका लेंथ की 190 मीटर है और 210 मीटर है respectively, are running in opposite direction. ये क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में रन कर रहे हैं। ठीक है, on parallel track, parallel track पे अपोजिट डायरेक्शन में रन कर रहे हैं। If their speeds are 40 kilometre per hour and 32 kilometre per hour, दोनों का स्पीड अलग अलग है, पहले का 40 किलोमीटर पर आवर है, दूसरे का 32 किलोमीटर पर आवर है रिस्पेक्टिवली। ठीक है, in what time will they cross each other, तो कितने समय में वो क्या करेंगे, एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, कितने समय में वो एक दूसरे को क्रॉस करेंगे। ठीक है, चलिए तो ये हम कैसे निकालेंगे, तो एक दूसरे को क्रॉस करेंगे कितने समय में, आपसे यह पूछा जा रहा है, ठीक है। तो एक दूसरे को क्रॉस कब करेंगे, एक दूसरे को वो क्रॉस तभी कर पाएंगे जब एक दूसरे के ट्रेन का जो लेंथ होगा वो उतने लेंथ को कवर कर पाएंगे, ठीक है। जैसे एक ट्रेन ऐसे जा रहा है, एक ट्रेन ऐसे आ रहा है, ठीक है, इनका लंबाई इतना है, ठीक है, और इनका लंबाई कितना है, इतना है। ये दोनों आपस में कब क्रॉस कर पाएंगे, जब दोनों ट्रेन इक्वल लेंथ को कवर कर लेंगे, यानी एक दूसरे के लेंथ को कवर कर पाएंगे, यानी ट्रेन एक दूसरा एक यहाँ चला जाएगा और एक ट्रेन इस प्रकार से चला जाएगा, तभी कहेंगे कि हम क्या करेंगे, तभी हम इस कंडीशन में कह सकते हैं कि ये दोनों क्या किए, ट्रेन एक दूसरे को क्रॉस कर लिए, क्या कर लिए, एक दूसरे को क्रॉस कर लिए, यानी एक दूसरे को ओवरटेक करके चले गए, ठीक है। अगर किसी भी ट्रेन, कोई भी ट्रेन जब तक दूसरे ट्रेन के लेंथ को और खुद के ट्रेन के लेंथ के डिस्टेंस को कवर नहीं कर पाता है तब तक हम कहेंगे कि नहीं वो ट्रेन हमारा क्या हुआ, क्रॉसिंग हो पाया, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना पड़ता है, जो आपका टाइम निकालने के लिए कहा जा रहा है, तो टाइम इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस बटे स्पीड होता है ना। तो total distance upon total sorry total distance बटे स्पीड को हम क्या करते हैं, निकालते हैं हम यहाँ से टाइम से, ठीक है। और यहाँ पे हम रिलेटिव वेलोसिटी का कंसेप्ट यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, रिलेटिव वेलोसिटी का कंसेप्ट यूज करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि एक ट्रेन 40 से जा रहा है और एक ट्रेन 32 से आ रहा है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, 40 और 32 का जो रिलेटिव होगा, यानी एक इस डायरेक्शन में जा रहा है और एक इधर डायरेक्शन में जा रहा है, तो इन दोनों का अगर रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड करें तो अपोजिट डायरेक्शन के क्या होंगे, अपोजिट डायरेक्शन के कारण रिलेटिव वेलोसिटी अगर फाइंड करें तो इन दोनों के अपोजिट डायरेक्शन के कारण इनका वेलोसिटी क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, ठीक है। तो एक चालीस हो जाएगा और दूसरा क्या हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। तो चालीस प्लस बत्तीस कितना होता है आपका, बहत्तर किलोमीटर पर आवर हो जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, इनका रिलेटिव वेलोसिटी हो जाएगा। टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो हमने आपको बताया कि क्रॉसिंग करने के लिए इन दोनों को एक अपने लेंथ के बराबर क्या करना पड़ेगा, एक दूसरे के डिस्टेंस को कवर करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक का लेंथ कितना है आपका 190 है और दूसरा कितना है 210 है, ठीक है। तो 190 प्लस 210 कितना होगा, टोटल डिस्टेंस इनको इतना कवर करना पड़ेगा, तभी माना जाएगा कि ये क्या हो गया, एक दूसरे को क्रॉस कर लिए। तो टोटल डिस्टेंस एक सौ नब्बे हो जाएगा और कितना दो सौ दस हो जाएगा। अपॉन क्या हो जाएगा नीचे, टोटल जो आपका रिलेटिव वेलोसिटी है वो कितना है, बहत्तर है, ठीक है। ये मीटर में है, ये क्या है किलोमीटर, तो इसको हम क्या करेंगे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। पाँच बटे अठारह से हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमने यहाँ पे क्या किया, पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो अठारह चौके बहत्तर कर जाएगा और ये आपका हो जाएगा एक सौ नब्बे प्लस दो सौ दस, कितना एक सौ नब्बे प्लस दो सौ दस, तो ये आपका हो जाएगा चार सौ और नीचे क्या है चार है, तो ये कर जाएगा, वैल्यू कितना जाएगा आपका हंड्रेड, ठीक है। तो टाइम इक्वल टू कितना हो गया आपका हंड्रेड हो गया। तो कुछ गलत हो रहा है क्या, फाइव फोर जा, एक सेकंड नीचे फाइव भी तो है, तो ये आपका कट जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा फाइव भी रहेगा, ठीक है। तो नीचे फाइव से मल्टीप्लाई करना छूट गया हमारा, तो फाइव से नीचे मल्टीप्लाई करते हैं तो फाइव टू जा टेन, तो कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेकेंड आंसर आ जाएगा। तो टाइम का वैल्यू कितना हो गया ट्वेंटी सेकेंड होगा। तो आंसर होगा option number C the correct answer, यानी उनको बीस सेकेंड लगेगा एक दूसरे को क्रॉस करने में, ठीक है। तो जब भी आपका क्रॉसिंग का क्वेश्चन दिया जाए, इस प्रकार से दो ट्रेन है उनकी लेंथ दिया जाए, तो आप वहाँ पर रिलेटिव वेलोसिटी का कंसेप्ट का यूज करेंगे। अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं तभी क्रॉस करेंगे, स्वाभाविक बात है। तो अपोजिट डायरेक्शन में क्रॉस जब चलेंगे तो उनका जो रिलेटिव वेलोसिटी होगा वो क्या हो जाएगा, जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो उनको हमने क्या किया, ऐड कर लिया, और टोटल डिस्टेंस क्या होगा, वो जब तक एक दूसरे के लेंथ को कवर नहीं कर पाएंगे तब तक उनका क्रॉसिंग नहीं माना जाएगा। तो क्रॉसिंग के लिए टोटल डिस्टेंस को हम क्या करेंगे, दोनों को लेंथ को जोड़ देंगे, दोनों ट्रेन की लेंथ को जोड़ देंगे, अपॉन क्या कर देंगे, उनके रिलेटिव वेलोसिटी नीचे ले देंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वहाँ से टाइम निकल जाएगा।
तो ये क्या थे आपके दस क्वेश्चन थे जो कि हमने यहाँ पे आपको बताया है। किसी भी क्वेश्चन से डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखेगा। सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे क्योंकि आपके जो क्वेश्चंस के लेवल होते हैं एग्जामिनेशन में इसी प्रकार के लेवल देखने के लिए मिलेंगे, कुछ ज़्यादा आपको टफ लेवल नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सभी लेवल मिक्सअप करके यहाँ पे क्वेश्चन दिए जाते हैं। सो सभी वीडियोस को देखते रहिए और जो भी डाउट होगा वो आप कमेंट बॉक्स में लिखते रहिए, ठीक है। तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय।